Hi guys, welcome. This is your Sameer Kohli sir with another day. Day 9 of the topic 365 days of mathematics for class 10th के स्टूडेंट्स, 10वीं क्लास के बच्चों के लिए जो प्रैक्टिस सेशंस चल रहे हैं ताकि उनकी रिवीजन भी होती रहे और वो अच्छा भी करते रहे। क्वेश्चन नंबर नाइन, डे 1 देखना डे 9 का। अगर आपने ये अभी तक नहीं किया है तो पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, 10 12 15 मिनट लेकर इसको सॉल्व करो और फिर जो जो डाउट्स हों वो मेरे साथ डिस्कस करो। वो कह रहा है क्वेश्चन नंबर 1 में if 241, if 241 upon 4000, 241 upon 4000 is equals to 241 upon 2 की पावर m into 5 की power n. Uh, we find the values of m and n where m and n are non-negative integers. Simple बात है, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। ऊपर 241 नीचे 241, जय माता दी। यहां पर 2 की पावर m है इंटू 5 की पावर n है, जिसको कंपेयर करना है 4000 के साथ। 4000 कोई वो नहीं है, 4000 बराबर होता है 4 इंटू हजार आराम से, 2 इंटू 2 इंटू जो हजार होता है वो तुम्हारे लिए कर रहा हूं, 10 इंटू 10 इंटू 10 होता है। 2 का स्क्वायर हो गया ये। अगर 10 को देखो तो 10 क्या होता है, 2 इंटू 5 इंटू 2 इंटू 5, बिल्कुल बच्चों वाले तरीके से इंटू 2 इंटू 5, तो 1 2 2 2 3 2 और 2 5 2, 2 की पावर 5 इंटू 1 2 3, 5 की पावर 3 हो गया। 2 की पावर 5 इंटू 5 की पावर 3, मैंने 4000 के फैक्टर्स बना लिए। मतलब ये जो 241 अपॉन ये जो 4000 है ये बराबर हो गया 2 की पावर 5 इंटू 5 की पावर 3 इज इक्वल्स टू, अगर साथ हो तो 241 अपॉन 2 की पावर m इंटू 5 की पावर n। अब एक टर्म आती है जिसे बोलते हैं comparing like terms, comparing like coefficients. साथ साथ वाली टर्म्स को कंपेयर कर दो, ग्रे वाले को ग्रे वाले के साथ, नीले वाले को नीले वाले के साथ। तो हमें क्या मिलेगा मेरे बच्चों, हमें मिलेगा 2 की power m is equals to 2 की पावर 5, जिससे m is equals to आ गया मेरा 5, और 5 cube, 5 cube is equals to 5 की पावर n, तो 3 बराबर हो जाएगा n। n की वैल्यू आ गई 3, m की वैल्यू आ गई 5। अगर आपको हाँ हो चुका है तो बहुत बढ़िया। इसमें एक टर्म यूज करते हैं कंपेयरिंग द लाइक कोफिशिएंट्स। जय माता दी।
अब आ जाओ सवाल नंबर दो पे। वो कह रहा है P and Q are two positive integers such that P minus ten Q is equals to zero, then the HCF of P and Q are two positive integers. तो P बराबर हो जाएगा टेन क्यू के, तो P और Q का HCF क्या होगा? ध्यान से बताओ, मुझे नहीं आ रहा, मुझे नहीं आ रहा, तो मेरे को तो थोड़ी सी हालत खराब हो रही है। एक बार खुद से ट्राई करो, ट्राई करो। सोचो सोचो, मैंने आपको टाइम दिया है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया आराम से, मैंने एक एग्जाम्पल लिया, मैंने कहा यहाँ पर दे रखा है P is equal to ten Q, मैंने ऐसे कोई नंबर ले लिया, मैंने ले लिया सेवेंटी, सेवेंटी को ले लिया फाइव इंटू फोर्टीन, ये मेरा P हो गया, ये मेरा, अ, टेन क्यू हो गया। एक एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो देखा जाए तो ये भी सेवेंटी है और ये भी सेवेंटी है, और सेवेंटी और सेवेंटी का जो एचसीएफ होगा, शायद रिकॉर्डिंग में एक मिनट का ग्लिच आ गया होगा, तो सेवेंटी और सेवेंटी का जो एचसीएफ होगा वो सेवेंटी होगा। मतलब अगर P is equal to ten Q है तो टेन क्यू और P का जो एचसीएफ होगा वो P होगा। एक और ले लो, मैंने लिखा यहाँ टू हंड्रेड, टू हंड्रेड को लिख सकता हूं मैं टेन इंटू ट्वेंटी, तो टेन इंटू ट्वेंटी भी टू हंड्रेड है और ये तो टू हंड्रेड है ही। सो दोनों का जो एचसीएफ होगा वो क्या होगा, ये देखने वाली चीज थी और कोई बात नहीं थी। अगर बीच में ग्लिच आया है तो इसको चेक कर लेना। ये था question number two. Question number two के बाद क्वेश्चन नंबर थ्री तो शायद मैं ओरली करा दूं आपको। क्वेश्चन नंबर थ्री बोलता है कि इफ पॉलिनोमियल, ये पॉलिनोमियल दे रखा है a x square plus b x plus c, then the value of minus b upon a, minus b upon a मेरे बच्चों बराबर होता है सम ऑफ रूट्स के, सम ऑफ रूट्स के बराबर होता है अल्फा प्लस बीटा बोलते हैं। बस इस क्वेश्चन में बाई चांस ये शरीफ क्वेश्चन है, एज इट इज दिया हुआ है a x square plus b x plus c. अगर ये शरीफ ना होता, ऐसे दे रखा होता a x square plus c x plus b, उल्टा कर दिया होता, तो इस क्वेश्चन में sum of roots minus c upon a होता। तो कंफ्यूज मत होना, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना, बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत मुश्किल नहीं है। Let's move on to question number चार, गणपति की जय जयकार। क्वेश्चन नंबर चार पे आ जाओ मेरे बच्चों। वो कह रहा है form a quadratic polynomial. Form a quadratic polynomial जैसे ही उसने बोला, मैंने लिखा x square minus sum of zeros into x plus product of zeros. और बहुत अच्छा हूँ अगर मैं तो इस सब के बाहर एक के लगा दूँगा। I put a k in front of this. Form a quadratic polynomial one of whose zeros is, one of whose zeros मतलब alpha is equal to under root five and the product of the zeros, and the product of the zeros is minus two root five. थोड़ा सा मैं खुश हो रहा हूँ कि प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस दे रखा है, थोड़ा सा मैं दुखी भी हो रहा हूँ कि सम ऑफ द जीरोस नहीं दे रखा, मेरे को अल्फा प्लस बीटा नहीं दे रखा। यहीं पर आपको ये प्रॉब्लम है, दिस इज प्रॉब्लम, लाइफ में बेकार चल रही है, प्रॉब्लम में ही सॉल्यूशन ढूंढना है। सॉल्यूशन कैसे ढूंढोगे? अल्फा इंटू बीटा दे रखा है, बच्चा बोलेगा अल्फा की जगह, अल्फा की जगह लिख दो under root five into beta is equals to minus two root five, because alpha is equals to root five. अगर आप साथ हो तो रूट फाइव से रूट फाइव कट गया, बीटा बराबर आ गया minus two. The value of beta is minus two. तो जैसे ही अल्फा की जगह आ जाएगा root two root five, alpha की value root five plus beta की value minus two, minus two plus root five लिख सकते हो। तो x square minus sum of roots is minus two plus root five x plus product of roots is minus two root five, bracket बनाए रखना और सारे के आगे के जरूर लगा देना। अगर के लगा दोगे तो आपका आंसर बहुत आराम से सॉल्व हो जाएगा। दिस इज योर आंसर। आराम से चलना, कोई दिक्कत नहीं है। Let's move on to question number five. Question number five पहले पढ़ो आराम से। For some integer m, every even integer is of the form even integer, even integer two, four, ten, twenty. Even integer होता है two into one, two into two, two into five, अगर आप साथ हो तो टू इंटू टेन। इवन की पहचान होती है उसके आगे वाला टू, साथ में कुछ भी हो, साथ में कुछ भी हो हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बट उसके शुरुआत में एक टू जरूर होना चाहिए। तो दुनिया का कोई भी इवन नंबर टू पी की फॉर्म में होता है या टू एम की फॉर्म में होता है या टू क्यू की फॉर्म में होता है। इन क्वेश्चन के हिसाब से the perfect option is two M. आराम से चलना, कोई बड़ी बात नहीं है। अगला, अगर आप लोग साथ हो तो बहुत बहुत आसानी से हो जाएगा। वो कह रहा है if the p of x, if p of x, हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर छह, last question, if p of x is equals to a x square plus b x plus c, And ये दे रखा है कि a plus b plus c is equals to zero, then one zero is. क्या क्वेश्चन है ये, बड़ा प्यारी चीज है, बहुत बढ़िया चीज है। वर्स्ट केस में अगर आपसे ये ना हो, वो कह रहा है उसका वन ऑफ द जीरो निकालो, तो यहां पर आप वैल्यू डालो ये वाली माइनस बी अपॉन ए डालो, एक बार माइनस बी अपॉन ए डालो, डाल के देखना नहीं आएगा। एक बार सी अपॉन ए डालना, डाल के देखना जीरो के बराबर नहीं आएगा। बी अपॉन सी भी डालना, डाल के देखना ये जीरो के बराबर नहीं आएगा। वो कह रहे हैं a plus b plus c zero है। A plus b plus c zero कब होगा? जब x की कोई ऐसी वैल्यू डले, जब x की कोई ऐसी वैल्यू डले कि a into square plus b into वो वैल्यू हो प्लस सी और बराबर जीरो आ जाए। तो बच्चा बोलेगा हिट एंड ट्रायल, मैंने अपना दिमाग दौड़ाया है, मैंने अपना दिमाग दौड़ाया है, दिमाग दौड़ाकर मुझे क्या वैल्यू मिली है, मुझे मिली है x की value one. A plus b plus c is equal to zero तभी होगा जब x की वैल्यू वन आएगी, मतलब x की वैल्यू वन मतलब इसका वन ऑफ द जीरो वन होना चाहिए, बट वन वहां ऑप्शन में नहीं है, इसलिए इस पर्टिकुलर कंडीशन के अंदर इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का जीरो जो होगा वो none of these option best है। आई होप इस पांच दस मिनट के लेक्चर में शायद बीच में एक आधा मिनट आपका वेस्ट हुआ होगा, उसके बाद मैंने आपको ये करा दिया है। फिलहाल के लिए Sameer sir is saying you goodbye. Log on to jupiterflix dot com, you will get everything there. Thank you guys, thank you, bye bye, bye bye.